नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Study Vines official पर। तो आज की इस वीडियो में हम इम्पोर्टेंट टॉपिक भारतीय इतिहास के प्रमुख युद्ध देखेंगे, जिसमें हम प्राचीन भारत के दशराज युद्ध से लेकर आधुनिक भारत के कारगिल युद्ध तक पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम प्राचीन भारत के जो भी महत्वपूर्ण युद्ध हुए हैं वहां से लेकर आधुनिक भारत के सभी इम्पोर्टेंट बैटल्स के बारे में कहानी की तरह पढ़ेंगे। तो इस टॉपिक से लगभग हर एक परीक्षा में प्रश्न बनता ही है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है और ये वीडियो अगर आप पूरी एंड तक देख लेंगे तो इस टॉपिक से आपका प्रश्न कभी गलत नहीं होगा। तो पहले हम पूरे टॉपिक को अच्छे से पढ़ेंगे और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और हम प्राचीन भारत में चलते हैं। तो प्राचीन भारत का एक युद्ध है दशराज युद्ध। ये किसके बीच में हुआ था? तो राजा सुदास और पंचजन अन्य कबीलों के बीच में हुआ था, जिसमें जीत किसकी हुई थी? तो राजा सुदास की जीत हुई थी। तो दशराज युद्ध का उल्लेख किसमें मिलता है? तो दशराज युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के 7वें मंडल में मिलता है। तो ऋग्वेद के 7वें मंडल में दशराज युद्ध का वर्णन है और इस युद्ध में एक और कबीला और उनका मित्रपक्ष समुदाय था और दूसरी ओर भारत नामक समुदाय था, जिसका नेतृत्व तुत्सु नामक कबीले के राजा सुदास कर रहे थे। और इस युद्ध में किसकी विजय होती है? तो राजा सुदास की विजय होती है। और यह लड़ाई लड़ी कहाँ पर गई थी? तो पंजाब में रावी नदी के पास ये लड़ाई लड़ी गई थी। पहले रावी नदी को परुष्णी नदी कहा जाता था, याद रखिएगा। तो दशराज युद्ध में जीत किसकी हुई? राजा सुदास की। इसका वर्णन किसमें है? तो ऋग्वेद के 7वें मंडल में इसका वर्णन है। और किस नदी के पास ये लड़ाई हुई थी? तो परुष्णी नदी यानी कि रावी नदी के पास यह लड़ाई हुई थी। तो इस युद्ध के बाद हम अगले युद्ध में चलते हैं। यह है हाइडेस्पीज या वितस्ता का युद्ध। ये किसके बीच में हुआ था? तो सिकंदर और राजा पोरस के बीच में हुआ था, जिसमें जीत किसकी हुई थी? तो सिकंदर की जीत हुई थी। तो 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने हाइडेस्पीज के युद्ध में राजा पोरस का सामना किया था, जिसे झेलम की लड़ाई के रूप में भी जाना जाता है। और ये भारत के पंजाब क्षेत्र, जो आधुनिक पंजाब और पाकिस्तान है, यहाँ पर ये लड़ाई हुई थी। और किस नदी के किनारे हुई थी? तो झेलम नदी के किनारे हुई थी। और झेलम नदी को जो यूनानी है हाइडेस्पीज कहते थे, इसीलिए इस युद्ध का नाम पड़ गया हाइडेस्पीज का युद्ध। तो झेलम नदी के तट पर यह युद्ध हुआ था और इसमें सिकंदर की विजय हुई थी और राजा पोरस ने आत्मसमर्पण कर दिया था। तो हाइडेस्पीज का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था? तो सिकंदर और राजा पोरस के बीच में हुआ था। और ये हुआ कब था? तो 326 ईसा पूर्व ये युद्ध हुआ था और झेलम की लड़ाई के रूप में इसे जाना जाता है। इसके बाद हम कहानी में आगे चलते हैं और चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध सेल्यूकस निकेटर से होता है, ये देखते हैं। तो ये कौन सा युद्ध है? तो सेल्यूकस से युद्ध है, जो किसके बीच में हुआ था? सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में हुआ था। और इसमें जीत किसकी हुई थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य की जीत हुई थी। तो यह युद्ध चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस निकेटर के बीच में लड़ा गया था और यह लड़ाई 305 और 303 ईसा पूर्व में लड़ी गई थी। तो ये लड़ाई 305 ईसा पूर्व से शुरू हुई, जब चंद्रगुप्त ने अभियानों की एक श्रृंखला का नेतृत्व करके भारतीय क्षत्रपों को वापस लेने की कोशिश की थी। तो जब चंद्रगुप्त मौर्य अखंड भारत बना रहे थे ना, तो जो भारत का पश्चिमी भाग है जहाँ पर यूनानियों का कब्जा था, तो धीरे धीरे क्या कर रहे थे चंद्रगुप्त मौर्य, उसे भारत में मिला रहे थे। तो इसी बीच में क्या होता है कि जो पश्चिमी हिस्सा यूनानियों के बीच में होता है वो सेल्यूकस निकेटर के अंदर होता है। तो सेल्यूकस निकेटर ने अपने क्षेत्रों की रक्षा के लिए चंद्रगुप्त के खिलाफ लड़ाई लड़ी, लेकिन बाद में क्या होता है कि दोनों पक्षों ने 303 ईसा पूर्व में शांति बना ली। और इस युद्ध का परिणाम क्या होता है कि जो सेल्यूकस निकेटर होता है ये हार मान लेता है और अपनी बेटी का विवाह भी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ करवा देता है। तो सेल्यूकस निकेटर क्या करता है, अपनी बेटी का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करा देता है और चंद्रगुप्त को सिकंदर के द्वारा छोड़े गए क्षेत्रों को नियंत्रित करने की अनुमति दे देता है। और अब यह यानी कि सेल्यूकस निकेटर पश्चिम की ओर लौट जाता है। तो इस प्रकार जो सेल्यूकस का युद्ध होता है ये किसके बीच में होता है? तो सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में होता है। और इसमें जीत किसकी होती है? तो चंद्रगुप्त मौर्य की जीत होती है। तो इसके बाद हम कहानी में आगे बढ़ते हैं और अगले युद्ध के बारे में पढ़ते हैं। तो अगला युद्ध है कलिंग युद्ध, जो किसके बीच में होता है? तो सम्राट अशोक और कलिंग के राजा अनंत पद्मनाभ के बीच में ये युद्ध होता है। और इसमें जीत किसकी होती है? तो सम्राट अशोक की जीत होती है। तो कलिंग युद्ध प्राचीन भारत में राजा अशोक के अधीन मौर्य साम्राज्य और कलिंग राज्य के बीच में लड़ा गया था और ये युद्ध 261 ईसा पूर्व के आसपास लड़ा गया था, जिसमें लगभग 1 लाख लोग मारे गए थे और लगभग 1.5 लाख लोगों को बंदी बना लिया गया था। तो कलिंग युद्ध के कारण हुए भारी रक्तपात के कारण जो अशोक थे ये बहुत ही आहत हुए और इन्होंने स्वयं को बौद्ध धर्म में परिवर्तित कर लिया था। तो कलिंग युद्ध के बाद ही जो सम्राट अशोक थे ना, इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। और जो ये कलिंग युद्ध है इसका वर्णन किसमें देखने को मिलता है? तो अशोक के शासनकाल के 14 प्रमुख शिलालेख मिले हैं, जिसमें से 13वें शिलालेख में कलिंग के युद्ध का वर्णन है। तो कलिंग के युद्ध का वर्णन कौन से शिलालेख में है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये 13वें शिलालेख में है। तो इसका वर्णन 13वें शिलालेख में है। तो कलिंग का युद्ध किसके बीच में होता है? सम्राट अशोक और कलिंग के राजा अनंत पद्मनाभ के बीच में होता है और इसमें सम्राट अशोक की विजय होती है। और ये युद्ध कब लड़ा गया था? तो 261 ईसा पूर्व में लड़ा गया था। इसके बाद हम कहानी में और आगे बढ़ते हैं और भारत पर मुस्लिम आक्रमण देख लेते हैं। तो भारत पर सबसे पहले मुस्लिमों में अरब आक्रमण होता है, उसके बाद तुर्क आक्रमण होता है। तो भारत पर सबसे पहले अरब आक्रमणकारी कौन था? तो मोहम्मद बिन कासिम। जिसके बाद तुर्क आक्रमणकारी आए। तो तुर्क आक्रमणकारियों में कौन कौन से थे? महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी। तो भारत पर जो अरब आक्रमण हुआ था ये हम देखते हैं। तो सर्वप्रथम 711 ईस्वी में उबैदुल्ला के नेतृत्व में एक अभियान सिंध भेजा गया था। सिंध जो कि अब पाकिस्तान के अंडर आता है, पहले तो ये भारत का ही हिस्सा था। तो सर्वप्रथम 711 ईस्वी में उबैदुल्ला के नेतृत्व में एक अभियान सिंध भेजा गया, किंतु यह पराजित हुआ और मारा गया। यानी कि उबैदुल्ला ने भारत पर आक्रमण तो किया पर वो पराजित हो गया और मारा गया। तो उबैदुल्ला के बाद दूसरा अभियान बुदैल के नेतृत्व में हुआ, लेकिन यह भी असफल रहा। और तीसरा अभियान 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में हुआ और मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के शासक दाहिर को पराजित कर दिया और दाहिर युद्ध करते हुए मारा गया। तो आपसे पूछा जाता है कि भारत पर आक्रमण करने वाला पहला सफल अरब आक्रमणकारी कौन था? तो सबसे पहले सफलता मिली थी मोहम्मद बिन कासिम को। वैसे तो देखा जाए तो उबैदुल्ला पहला अरब आक्रमणकारी था जिसने भारत पर आक्रमण किया था, लेकिन ये असफल रहा था। पर सफल कौन हुआ? पर मोहम्मद बिन कासिम को इसमें सफलता मिली थी और मोहम्मद बिन कासिम ने 713 ईस्वी में मुल्तान को भी जीत लिया था। पहले इसने सिंध पर विजय हासिल की, बाद में इसने मुल्तान को भी जीत लिया। तो ये तो हो गया अरब आक्रमणकारी। अब हम देखते हैं भारत पर तुर्क आक्रमण। तो तुर्क आक्रमणकारी कौन था? तो भारत का पहला तुर्क आक्रमणकारी सुबुक्तगीन था। तो सुबुक्तगीन कौन था? तो इसने 986 ईस्वी में पंजाब के शाही वंश के शासक जयपाल पर आक्रमण किया और उसे पराजित कर दिया। किसने? सुबुक्तगीन ने। तो पहला तुर्क आक्रमणकारी कौन था? सुबुक्तगीन। और सुबुक्तगीन की मृत्यु के बाद उसके दो पुत्र होते हैं, अब्दुल कासिम महमूद और इस्माइल। तो पिता के मरने के बाद इन दोनों के बीच में उत्तराधिकार का युद्ध होता है, जिसमें जो अब्दुल कासिम होता है ना, ये जीत जाता है और यही अब्दुल कासिम महमूद गजनवी के नाम से शासक बनता है। तो महमूद गजनवी से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो सुबुक्तगीन की मृत्यु के बाद महमूद गजनवी 998 ईस्वी में गद्दी पर बैठा और इसने 1000 ईस्वी से लेकर 1027 ईस्वी के बीच कुल 17 बार भारत पर आक्रमण किया। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि महमूद गजनवी ने कितनी बार भारत पर आक्रमण किया है, तो कुल 17 बार भारत पर आक्रमण किया है। और महमूद गजनवी, जिसे महमूद गजनी भी कहते हैं, इसने सर्वप्रथम 1000 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था और पेशावर के कुछ हिस्सों पर विजय प्राप्त करने के बाद ये वापस अपने देश लौट गया था। तो महमूद गजनवी ने 1025 ईस्वी में अपने 16वें आक्रमण में सोमनाथ मंदिर को लूटा था और मंदिर को लूट के ले जाने के क्रम में उस पर कुछ जाटों ने आक्रमण किया था और उससे कुछ संपत्ति वापस लूट ली थी। जिसके बाद क्या होता है कि महमूद गजनवी अपना बदला लेने के लिए, क्योंकि जब वो मंदिर को लूट कर गया था तो उस पर कुछ जाटों ने आक्रमण कर दिया था और उससे कुछ संपत्ति लूट ली थी। जिसके बाद क्या होता है, महमूद गजनवी अपना अंतिम आक्रमण 1027 ईस्वी में जाटों के विरुद्ध किया, क्योंकि जाटों ने क्या किया था, जो संपत्ति लूट कर ले जा रहा था उसे संपत्ति लूट ली थी, उससे कुछ धन लूट लिया था। इसीलिए इसने बदला लेने के लिए 1027 ईस्वी में जाटों के विरुद्ध अपना आखिरी आक्रमण किया था। जिसके बाद क्या होता है कि 1030 ईस्वी में महमूद गजनी की मौत हो जाती है। तो महमूद गजनवी के साथ फिरदौसी, अलबरूनी तथा उतबी जैसे इतिहासकार भी आए थे और इनके द्वारा लिखी गई कुछ पुस्तकें हैं जो एग्ज़ाम में बार बार रिपीट होती हैं। तो शाहनामा किसके द्वारा लिखी गई है? फिरदौसी के द्वारा।
किताब उल हिंद इम्पोर्टेंट है, अल बरूनी के द्वारा लिखी गई है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। किताब उल यामिनी ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो उतबी के द्वारा लिखी गई है। शाहनामा फिरदौसी के द्वारा, किताब उल हिंद अल बरूनी के द्वारा, किताब उल यामिनी उतबी के द्वारा। तो महमूद गजनवी के आक्रमण के बाद आगे हम मोहम्मद गोरी के आक्रमण पर चलते हैं। तो तराइन का प्रथम युद्ध, इन तीनों युद्धों को आपको एक साथ याद रखना है। पहला है तराइन का प्रथम युद्ध जो कि 1191 में हुआ था। दूसरा है तराइन का द्वितीय युद्ध जो कि 1192 में हुआ था। और तीसरा है चंदवार का युद्ध जो कि 1194 में हुआ था। तो सबसे पहले है तराइन का प्रथम युद्ध। तो जो तराइन का प्रथम युद्ध है ये पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था, जिसमें क्या होता है कि पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी को हरा देते हैं और मोहम्मद गोरी निहत्था पड़ा होता है, लेकिन पृथ्वीराज चौहान उसको हरा तो देते हैं लेकिन उसे मारते नहीं और यहीं पर गलती कर देते हैं। जिसके बाद क्या होता है कि तराइन के दूसरे युद्ध में जो कि 1192 में होता है, अगले ही साल मोहम्मद गोरी दोबारा आक्रमण कर देता है और पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है। पिछले युद्ध में क्या होता है कि पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी को हरा देते हैं और मोहम्मद गोरी जमीन पर निहत्था लेटा होता है, लेकिन पृथ्वीराज चौहान निहत्थे पर आक्रमण नहीं करते, उसे मारते नहीं। और अगले ही वर्ष 1192 में मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है। तो तराइन का युद्ध 1191 और 92 की एक ऐसी श्रृंखला है जिसने पूरे उत्तर भारत को मुस्लिम नियंत्रण के लिए खोल दिया। और ये युद्ध मोहम्मद गोरी, जिसका मूल नाम क्या था, मुइजुद्दीन मोहम्मद बिन साम, और अजमेर तथा दिल्ली के चौहान राजपूत शासक पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। तो उसके बाद है चंदवार का युद्ध जो कि 1194 ईस्वी में होता है और ये मोहम्मद गोरी जयचंद के बीच में होता है। जो जयचंद हैं ये पृथ्वीराज चौहान के ससुर थे। तो मोहम्मद गोरी जयचंद को भी हरा देता है। तो तराइन का प्रथम युद्ध 1191 में होता है, तराइन का दूसरा युद्ध 1192 में होता है और चंदवार का युद्ध 1194 में होता है। तो इसके बाद हम कहानी में आगे बढ़ते हैं और अब हम मुगलों के आक्रमण के बारे में पढ़ते हैं। अब कहानी में मुगलों की एंट्री होती है।
तो ये चार युद्ध आपको याद रखने हैं। कौन कौन से? पानीपत का युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध। तो पानीपत का युद्ध 1526 में होता है। अगले ही साल 1527 में खानवा का युद्ध होता है। उसके अगले साल 1528 में चंदेरी का युद्ध होता है। इससे अगले साल 1529 में घाघरा का युद्ध होता है। तो लगातार ये चारों युद्ध आपको याद रखने हैं: पानीपत का युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध। तो सबसे पहले देखते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध, जो कि 1526 में हुआ था। और आपको पता ही है कि पानीपत का युद्ध कितना इम्पोर्टेंट है। तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध होता है ये अप्रैल 1526 में पानीपत के निकट लड़ा गया था। और पानीपत वह स्थान है जहां पर 12वीं शताब्दी के बाद से उत्तर भारत पर नियंत्रण को लेकर कई निर्णायक लड़ाइयाँ लड़ी गई थी। तो पानीपत के प्रथम युद्ध ने ही भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी। तो यह उन पहली लड़ाइयों में से एक थी जिसमें मुगलों ने बारूद, आग्नेयास्त्रों और तोपों का प्रयोग किया था। तो पानीपत का जो पहला युद्ध था ना, इसमें उत्तर भारत में पहली बार किसी ने तोप का इस्तेमाल किया था। तो पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और दिल्ली के लोदी वंश के सुल्तान इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था। और इस युद्ध में जहीरुद्दीन बाबर ने लोदी को परास्त किया था और यहीं से मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी। अगर हम सैन्य बल की बात करें तो बाबर की सेना में लगभग 15,000 सैनिक और 20 से 24 तोपें थीं, जबकि इब्राहिम लोदी की सेना में लगभग 80,000 से लेकर 1 लाख सैनिक थे और कम से कम 1,000 हाथी थे। तो शुरुआत में देखा जाए तो जो इब्राहिम लोदी की सेना थी ना, ये बाबर की सेना को आसानी से हरा रही थी। यानी कि आप देखें कि 15,000 सेना के आगे 1 लाख सैनिक, तो जो इब्राहिम लोदी की सेना थी ये बाबर की सेना पर भारी पड़ रही थी और बाबर हार ही रहा था। लेकिन अचानक वो तोपों का इस्तेमाल करता है और इब्राहिम लोदी की सेना के लिए जो तोपें थी एक तरह से उनके लिए नहीं थी, उनके लिए सरप्राइज था। तो जैसे ही बाबर तोपों का इस्तेमाल करता है तो इब्राहिम लोदी की सेना पीछे हटने लगती है और तोपों से वो इब्राहिम लोदी की सेना को भारी नुकसान पहुंचाता है और अंत में इब्राहिम लोदी की हार होती है। तो बाबर की रणनीति क्या थी? तो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने उज्बेकों के युद्ध नीति, क्योंकि ये उज्बेकिस्तान से ही आया था, तो उज्बेकों की युद्ध नीति तुगलमा, जिसे अर्धचंद्राकार नीति कहते हैं, अर्धचंद्राकार नीति तथा तोपों को सजाने में उस्मानी विधि का प्रयोग किया था और इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिया। तो युद्ध में बाबर के तोपखाने नेतृत्व उस्ताद अली और मुस्तफ़ा खान नामक दो तुर्की अधिकारियों ने किया था। तो जो बाबर की तोपें थी इसका नेतृत्व किसने किया था? उस्ताद अली और मुस्तफ़ा खां नामक दो तुर्की अधिकारियों ने किया था। तो पानीपत के प्रथम युद्ध को जीतने के बाद बाबर ने जनता में चांदी के सिक्के बंटवाए थे, जिस कारण जनता ने इसे कलंदर यानी कि दानी की उपाधि दी थी। तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद खानवा का युद्ध होता है 1527 में। तो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने यह निर्णय नहीं किया था कि वह भारत में स्थायी रूप से रहेगा, लेकिन जैसे ही बाबर ने भारत में रहने की योजना बनाई तो राणा सांगा ने इसका विरोध कर दिया। और 1527 में क्या होता है कि खानवा, जो कि आगरा के समीप है, यहाँ पर बाबर और राणा सांगा के बीच में युद्ध होता है। तो बाबर ने अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाया और सैनिकों पर लगने वाले तमगा नामक टैक्स को ख़त्म कर दिया। इसने कहा कि तुम अगर युद्ध को जीतोगे तो तुम पर लगने वाला जो तमगा नामक टैक्स है ये ख़त्म कर दिया जाएगा, यानी कि एक तरह से सैनिकों को मोटिवेट किया। तो बाबर को हर हाल में यह युद्ध जीतना था। तो इसी युद्ध में बाबर ने जिहाद शब्द का प्रयोग किया था और इस युद्ध में बाबर ने अपने सैनिकों को मदिरा पीने से रोक लगा दिया था। तो बाबर की सेना पूरी बहादुरी से लड़ी और इस युद्ध में बाबर की जीत हुई थी। और इस युद्ध के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। और इसी युद्ध के बाद बाबर ने यह निर्णय लिया था कि वो भारत में स्थायी रूप से रहेगा। तो पानीपत के प्रथम युद्ध में उसने यह निर्णय नहीं लिया था कि वो भारत में स्थायी रूप से रहेगा, लेकिन खानवा के युद्ध में राणा सांगा को हराने के बाद वह यह निर्णय लेता है कि अब ये भारत में स्थायी रूप से रहेगा। इसके बाद 1528 में चंदेरी का युद्ध होता है। अब बाबर ने भारत में रहने का मन तो बना लिया, अब धीरे धीरे क्या करेगा, ये भारत में अपना क्षेत्रीय विस्तार करेगा। तो इसी क्रम में क्या होता है कि चंदेरी, जो कि मालवा और बुंदेलखंड की सीमा पर स्थित एक महत्वपूर्ण व्यापारिक एवं राजनीतिक केंद्र था, तो इस युद्ध में बाबर ने मेदिनी राय को पराजित किया और उसकी दो पुत्रियों को अपने दो पुत्र हुमायूं और कामरान को भेंट कर दिया। इसके बाद अगले ही साल 1529 में बाबर घाघरा का युद्ध लड़ता है। तो 1529 में इसने घाघरा के युद्ध में बिहार तथा अफगान के संयुक्त सेना को हरा दिया और इसका नेतृत्व महमूद लोदी ने किया था। किंतु बाबर ने अफगानों का पूर्णतः सफाया नहीं किया। इसने अफगानियों को हरा तो दिया परंतु पूरी तरह से खत्म नहीं किया और यही बचे हुए अफगानी सैनिक बाद में हुमायूं के लिए खतरा बनकर सामने आते हैं। तो चारों युद्ध आपने देखा, पानीपत का युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध।
चारों युद्धों में जीत किसकी होती है? तो बाबर की जीत होती है। तो बाबर के बाद हम अब उसके बेटे हुमायूं पर चलते हैं। तो आपको ये दोनों युद्ध एक साथ याद रखने हैं, चौसा का युद्ध और कन्नौज का युद्ध। तो चौसा का युद्ध 1539 में होता है और कन्नौज का युद्ध 1540 में होता है। और इन दोनों ही युद्धों में शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था। तो चौसा का युद्ध और कन्नौज का युद्ध मुगल सम्राट हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में हुआ था और दोनों ही युद्धों में शेरशाह सूरी की जीत हुई थी। तो पहले हम चौसा का युद्ध पढ़ लेते हैं जो कि 1539 में हुआ था। तो इस युद्ध में शेर खां, तो शेर खां कौन है? तो यही शेरशाह सूरी। तो इसके बचपन का नाम फरीद खां था, परंतु एक दिन ये शिकार करने गया था और शिकार करते वक्त इसने शेर को मार दिया था, जिसके बाद इसका नाम फरीद खां से शेर खां पड़ गया था। तो शेर खां और हुमायूं के बीच में चौसा का युद्ध हुआ था और इस युद्ध में हुमायूं के अनेक सैनिक गंगा एवं कर्मनासा नदी में डूबकर मर गए थे तथा हुमायूं भी गंगा नदी में कूद पड़ा था। तो हुमायूं को अभी भारत की भौगोलिक स्थितियों के बारे में जानकारी नहीं थी। जो शेरशाह सूरी था ना, ये बिहार का था, इसको पता था कि गंगा नदी में बाढ़ आती है और अभी भी आप देखते हैं कि गंगा नदी में बाढ़ आती है तो बिहार के कई इलाके इसके चपेट में आ जाते हैं। तो क्या होता है कि हुमायूं इसे लड़ने चला जाता है और उसी समय गंगा नदी में बाढ़ आ जाती है। तो शेरशाह सूरी को तो इसका पता था, लेकिन जो हुमायूं के सैनिक थे ये तो गंगा नदी में ही डूबकर मर जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि जो हुमायूं होता है ना, ये भी गंगा नदी में कूद जाता है। तो हुमायूं को तो निजाम नामक एक भिश्ती ने हुमायूं को डूबने से बचाया था। तो निजाम को ये नहीं पता था कि ये कौन है। उसने देखा कि एक आदमी डूब रहा है तो उसने हुमायूं को बचा दिया। जिसके बाद क्या होता है तो हुमायूं भाग जाता है, क्योंकि इसके सैनिक डूबकर मारे गए थे तो ये भाग जाता है। तो इसके बाद क्या होता है कि शेर खां इस युद्ध में विजयी होता है और इस उपलक्ष्य में शेर खां ने अपने नाम के आगे शाह की उपाधि धारण की, तो इसीलिए इसका नाम पड़ गया शेर शाह। तो पहले इसका नाम था फरीद खां। फरीद खां के बाद जब इसने शेर को मारा इसका नाम पड़ गया शेर खां। और जब इसने हुमायूं को हरा दिया तो इसका नाम पड़ गया शेर शाह। तो इसके बाद 1540 में कन्नौज का युद्ध होता है। तो हुमायूं पहले तो डरकर भाग जाता है, लेकिन दोबारा वापस आता है और यह युद्ध शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में होता है। कौन सा? कन्नौज का युद्ध। और इस युद्ध में भी हुमायूं पराजित हो जाता है और इस युद्ध के बाद शेरशाह का आगरा और दिल्ली पर अधिकार हो जाता है। और जब तक शेरशाह सूरी रहता है ना, हुमायूं लौट कर वापस नहीं आता। तो शेरशाह सूरी के मरने के बाद जब इसके उत्तराधिकारी आते हैं ना, तो वो इतने प्रबल शासक नहीं होते, जिन्हें हुमायूं बाद में हरा देता है और दोबारा से मुगल साम्राज्य शुरू होता है। लेकिन जब तक शेरशाह सूरी था, हुमायूं छिपा रहता है। तो इस युद्ध के बाद शेरशाह सूरी का आगरा और दिल्ली पर अधिकार हो जाता है और हुमायूं को हराने के बाद इसने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। तो कन्नौज के युद्ध में हुमायूं को हराने के बाद शेरशाह सूरी ने कौन सी उपाधि धारण की थी? सुल्तान की उपाधि धारण की थी। तो अगर आपको पूरा मुगल साम्राज्य डिटेल में पढ़ना है, जिसमें मैंने शेरशाह सूरी के बारे में भी पढ़ाया हुआ है, तो मैंने प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत को डिटेल में पढ़ा दिया है। आपको ये सभी वीडियोस playlist में मिल जाएंगी। चैनल की playlist में जाकर आप पूरे भारत के इतिहास को पढ़ सकते हैं। तो आगे अब हम पानीपत की दूसरी लड़ाई देखते हैं। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 को अफगान बादशाह आदिल शाह सूर के सेनापति हेमू और अकबर के बीच में हुई थी। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? 1556 में हुई थी। किसके बीच में हुई थी? तो हेमू और अकबर के बीच में हुई थी। जो हेमू था ये आदिल शाह का सेनापति था। तो हेमू और अकबर के बीच में पानीपत की दूसरी लड़ाई होती है। तो हेमू के पास अकबर से कहीं अधिक बड़ी सेना थी तथा 1500 हाथी थे। तो प्रारंभ में क्या होता है कि मुगल सेना के मुकाबले में हेमू को सफलता प्राप्त होती है, लेकिन दुर्भाग्य से एक तीर हेमू की आंख में घुस गया और उसने ही युद्ध का पासा पलट दिया। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई के फलस्वरूप अकबर की विजय हुई और दिल्ली और आगरा अकबर के अधिकार में आ गए। तो इस लड़ाई के बाद दिल्ली के तख्त के लिए मुगलों और अफगानों के बीच चलने वाला संघर्ष समाप्त हो गया और दिल्ली पर मुगलों का कब्जा हो गया। तो इसके बाद हम अगले युद्ध पर चलते हैं, हल्दी घाटी का युद्ध, जो कि 1576 ईस्वी में हुआ था और ये अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हुआ था। तो यह युद्ध 18 जून 1576 ईस्वी को लड़ा गया था और यह घुड़सवार सेना और धनुर्धारियों के बीच में लड़ा गया था, जिनका समर्थन और नेतृत्व मेवाड़ के महाराणा प्रताप और आमेर के राजा मान सिंह प्रथम के नेतृत्व में मुगल सम्राट अकबर की सेना ने किया था। तो अकबर की तरफ से कौन लड़ रहे थे? मान सिंह। तो इस युद्ध में महाराणा प्रताप को मुख्य रूप से भील जनजाति का समर्थन प्राप्त था। हालांकि जो ये युद्ध है ये मेवाड़ की सेना की हार के साथ समाप्त होता है।
तो हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो 18 जून 1576 में लड़ा गया था। और किसके बीच में ये युद्ध हुआ था? तो अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में ये युद्ध हुआ था। इसके बाद आगे हम चलते हैं और करनाल का युद्ध देखते हैं, जो कि 1739 में हुआ था। तो ये युद्ध नादिर शाह और मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के बीच में हुआ था और इस युद्ध में नादिर शाह ने मुगल सम्राट मोहम्मद शाह को हराया था। तो जो मोहम्मद शाह है ना, मोहम्मद शाह के समय ईरान क्षेत्र का शासक नादिर शाह भारत पर आक्रमण करता है। ये मुगल सम्राट था और जो नादिर शाह था ये ईरान क्षेत्र का शासक था। तो मोहम्मद शाह के समय ईरान क्षेत्र का शासक नादिर शाह भारत पर आक्रमण करता है। तो जो नादिर शाह था ना, ये शुरू में एक चरवाहा था, लेकिन बाद में चलकर ये फारस का शासक बनता है, ईरान का शासक बनता है। और 1736 में फारस का शासक बनने के बाद ये 1739 में भारत पर आक्रमण करता है और नादिर शाह को उसके आक्रमणों के कारण ईरान का नेपोलियन भी कहा जाता है। तो नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। तो जो मोहम्मद शाह था ना, ये उस समय एक कमज़ोर शासक के रूप में सामने आता है और नादिर शाह आक्रमण करते हुए दिल्ली पहुंच जाता है। और नादिर शाह लगभग 57 दिनों तक दिल्ली में रुकता है और बहुत सारा कत्ले आम मचाता है और बहुत सारा धन लूटता है। तो नादिर शाह लगभग 70 करोड़ की धनराशि और शाहजहां का बनवाया हुआ तख्ते ताउस, जिसे मयूर सिंहासन के नाम से जाना जाता है, और कोहिनूर हीरा भी लूटकर फारस ले जाता है। तो जो नादिर शाह होता है ना, ये लगभग 70 करोड़ रुपए की धनराशि, मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा भारत से लूटकर ईरान ले जाता है। तो मयूर सिंहासन पर बैठने वाला पहला मुगल शासक शाहजहां था, क्योंकि इसी ने तो बनवाया था। और अंतिम मुगल शासक मोहम्मद शाह था, क्योंकि मोहम्मद शाह के समय जो नादिर शाह था ना, वो इससे ये तख्त लूट कर ले जाता है। तो करनाल का युद्ध किसके बीच में होता है? नादिर शाह और मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के बीच में होता है। इसके बाद हम कहानी में आगे चलते हैं और कर्नाटक के युद्ध के बारे में पढ़ते हैं। तो कर्नाटक का युद्ध सुनकर आपको लग रहा होगा कि जो ये युद्ध है कर्नाटक राज्य में हुआ होगा, पर ऐसा नहीं है। पहले भारत में जो ये कोरोमंडल वाला क्षेत्र है ना, इसे कार्नेटिक रीजन कहा जाता था और हिंदी में इसका उच्चारण कर्नाटक कर दिया गया, जबकि इस रीजन को कार्नेटिक कहते थे, पर हिंदी में इसका उच्चारण कर्नाटक पड़ गया, तो इसीलिए इसे कर्नाटक का युद्ध कहते हैं। तो कर्नाटक के 3 युद्ध हुए थे, 3 कार्नेटिक वॉर हुए थे। पहला कर्नाटक युद्ध 1746 से लेकर 48 तक चला था।
दूसरा कर्नाटक युद्ध 1749 से लेकर 1754 तक चला था। तीसरा कर्नाटक युद्ध 1756 से लेकर 1763 तक चला था। तो तीनों कर्नाटक के युद्ध के बारे में पढ़ लेते हैं। तो जो पहला कर्नाटक युद्ध था ये 1746 से लेकर 48 तक चला था। और यह युद्ध क्यों हुआ था? तो इसका कारण था ऑस्ट्रियाई उत्तराधिकार का प्रश्न एवं अंग्रेज एवं फ्रांसीसियों में अमेरिका में युद्ध, क्योंकि जो अंग्रेज और फ्रांसीसी थे ये दोनों ही भारत पर अधिकार करना चाहते थे। आपको पता ही है कि ये भारत में व्यापार करने के लिए आए थे, तो दोनों कंपनियां चाहती थी कि इनका वर्चस्व भारत पर रहे, तो इसीलिए दोनों में आपस में युद्ध होता है। और ये युद्ध समाप्त कब होता है? कि संधि के कारण होता है। तो 1748 में एक्स-ला शैपेल की संधि के द्वारा ये युद्ध समाप्त होता है। तो इसका परिणाम क्या निकलता है? तो इस युद्ध में अंग्रेज एवं कर्नाटक के नवाब की पराजय होती है। उसके बाद है दूसरा कर्नाटक युद्ध, जो कि 1748 से लेकर 1754 ईस्वी तक चलता है। और इसका कारण क्या होता है? तो दोनों कंपनियों द्वारा भारतीय राजनीति में हस्तक्षेप इस युद्ध का कारण बनता है। और ये युद्ध समाप्त कब होता है? तो 1755 ईस्वी में पौंडीचेरी की संधि के द्वारा ये युद्ध समाप्त होता है। और इसका परिणाम क्या निकलता है? तो अब अंग्रेज अच्छी स्थिति में आ चुके थे। इसके बाद तीसरा कर्नाटक युद्ध होता है, 1756 से लेकर 1763 तक चलता है। और इसका कारण क्या बनता है? तो यूरोप का सप्तवर्षीय युद्ध इसका कारण बनता है और इसका असर भारत पर भी देखने को मिलता है। और इसकी समाप्ति कब होती है? तो 1763 में पेरिस की संधि के द्वारा ये युद्ध समाप्त होता है और इसमें भी अंग्रेजों की विजय होती है। तो तीनों कार्नेटिक वॉर याद रखना, ये पूछा जाता है कि पहले कार्नेटिक युद्ध की समाप्ति की संधि के द्वारा हुई थी, तो 1748 में एक्स-ला शैपेल की संधि के द्वारा पहला कार्नेटिक वॉर समाप्त हुआ था। दूसरा कार्नेटिक वॉर पौंडीचेरी की संधि के द्वारा और तीसरा कार्नेटिक वॉर 1763 में पेरिस की संधि के द्वारा समाप्त हुआ था। ये संधियां पूछ ली जाती हैं, याद रखिएगा। तो इसके बाद आगे हम चलते हैं और प्लासी का युद्ध देखते हैं। तो सिराजुद्दौला को 1756 ईस्वी में बंगाल की सत्ता प्राप्त होती है और इसके सत्ता में आने के बाद बहुत सारे लोगों में जलन की भावना पैदा होने लगती है। और जो बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला थे ना, इनके ही अधिकारी इनसे असंतुष्ट थे।
और इसका लाभ उठाकर जो क्लाइव है, रॉबर्ट क्लाइव, ये नवाब के विरुद्ध एक षड्यंत्र रचता है। ये क्या करता है कि जो नवाब का मुख्य सेनापति था मीर जाफर, उसे अपने संग मिला लेता है। ये मीर जाफर को ये लालच देता है कि तुम मेरे साथ मिल जाओ तो सिराजुद्दौला को हटाकर मैं तुम्हें बंगाल का नवाब बना दूंगा। तो रॉबर्ट क्लाइव इस षड्यंत्र में सिराजुद्दौला के ही सेनापति मीर जाफर को मिला लेता है। उसके दीवान राय दुर्लभ को भी अपने षड्यंत्र में शामिल कर लेता है। इसके सैनिक अधिकारी यार लतीफ़ को भी अपने संग मिला लेता है और बंगाल का एक व्यापारी जगत सेठ भी रॉबर्ट क्लाइव के इस षड्यंत्र में आर्थिक मदद करता है। तो जो प्लासी का युद्ध था ये 23 जून 1757 ईस्वी में हुआ था। तो जो प्लासी है ये भागीरथी नदी के तट पर स्थित है और यह युद्ध क्लाइव के नेतृत्व वाली एक छोटी सी अंग्रेजी सेना और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला की 50,000 सेना के साथ हुआ था। और इस युद्ध के प्रारंभ होते ही जो मीर जाफर था, मीर जाफर कौन था? तो सिराजुद्दौला का सेनापति था जिसे अंग्रेजों ने अपने साथ मिला लिया था। तो युद्ध के प्रारंभ होते ही मीर जाफर अपनी सेना लेकर अलग हो गया और अंततः इस युद्ध में जो नवाब सिराजुद्दौला था ना, ये पराजित होकर मुर्शिदाबाद भाग गया, लेकिन नवाब को मुर्शिदाबाद में ही पकड़कर इसका वध कर दिया गया। और इसके बाद मीर जाफर बंगाल का नवाब बना और क्लाइव को व्यक्तिगत रूप से बहुत सारा धन मिलता है। और इस तरह प्लासी के युद्ध ने भारत में अंग्रेजी प्रभुसत्ता की नींव डाल दी और ईस्ट इंडिया कंपनी को 24 परगना जिले की दीवानी भी प्राप्त हुई। तो यह प्लासी का युद्ध जो कि 1757 में हुआ। और इसके बाद है बक्सर का युद्ध जो कि 1764 में होता है। तो बक्सर का युद्ध किसके बीच में होता है? तो ईस्ट इंडिया कंपनी जिसका नेतृत्व हेक्टर मुनरो कर रहा था। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का युद्ध बंगाल के नवाब, अवध के नवाब और मुगल बादशाह के साथ होता है। तो बंगाल के नवाब कौन थे? मीर कासिम। अवध के नवाब कौन थे? शुजाउद्दौला। और मुगल बादशाह कौन थे? तो शाह आलम द्वितीय। तो ये तीनों मिलकर ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ युद्ध करते हैं। तो बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो 23 अक्टूबर 1764 ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था। तो मीर कासिम अंग्रेजों से परास्त होकर शुजाउद्दौला के पास पहुंचा और इस समय वहां पर मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय भी उपस्थित थे। तो इन तीनों ने अंग्रेजों के विरुद्ध संयुक्त मोर्चे का निर्माण किया और तीनों अपनी सेना लेकर बक्सर पहुंचे और अंग्रेजों से युद्ध किया। और अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो हेक्टर मुनरो ने अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था।
और इस युद्ध में संयुक्त मोर्चे की शक्तियां पराजित हुईं और मीर कासिम, जो कि बंगाल का नवाब था, ये युद्ध भूमि से भाग गया, जबकि शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय ने आत्मसमर्पण कर दिया, जिसके बाद इनके बीच में संधि होती है। ये संधि भी पूछी जाती है। कौन सी संधि होती है? इलाहाबाद की संधि होती है। तो इलाहाबाद की प्रथम संधि 12 अगस्त 1765 को होती है, जो कि मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में होती है। तो इस संधि की मुख्य शर्तें क्या थी? तो इस संधि की पहली शर्त थी कि कंपनी अवध के नवाब से इलाहाबाद और कड़ा दो जिले लेकर इसे मुगल सम्राट को देगी और कंपनी मुगल सम्राट को 26 लाख रुपए पेंशन के रूप में देगी और मुगल सम्राट इसके बदले में कंपनी को क्या देगा? तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा की जो दीवानी है, यानी कि यहाँ पर अब जो ईस्ट इंडिया कंपनी है आसानी से व्यापार कर सकती है और आसानी से टैक्स वसूल सकती है। तो आप देख रहे हैं बंगाल, बिहार और उड़ीसा की जो दीवानी है ये किसे मिल गई? तो ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल गई। तो ये तो हो गई मुगल बादशाह के साथ संधि। और दूसरी संधि किसके साथ होती है? तो अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ होती है और ये संधि 16 अगस्त 1765 में होती है। किसके बीच में? अवध के नवाब शुजाउद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। तो पहली शर्त क्या थी संधि की? तो जो कंपनी है अवध के नवाब से इलाहाबाद और कड़ा का जिला प्राप्त करके किसे सौंप देगी? तो पीछे हमने पढ़ा मुगल सम्राट को सौंप देगी। दूसरी शर्त क्या थी कि अवध के नवाब पर हर्जाने के रूप में 50 लाख रुपए एवं चुनार का किला कंपनी प्राप्त करेगी। कंपनी को अवध में कर मुक्त व्यापार करने का अधिकार होगा, यानी कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी अवध में भी टैक्स फ्री व्यापार कर सकती है। और चौथी शर्त क्या थी कि अवध की सुरक्षा के लिए अवध में एक अंग्रेजी सेना रखी जाएगी, जिसका खर्च भी अवध का नवाब ही देगा। तो अवध के नवाब को ये सारी शर्तें माननी पड़ती है। क्यों माननी पड़ती है? क्योंकि ये हार गया था। तो 1765 से लेकर 1772 तक बंगाल में द्वैत शासन चलता रहा। द्वैत शासन यानी कि दो शासन, एक तो बंगाल के नवाब का शासन और दूसरा ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन। तो 1772 में वारन हेस्टिंग बंगाल का गवर्नर बनकर आया था और इसने द्वैत शासन को समाप्त करके बंगाल में कंपनी का ही शासन स्थापित कर दिया, यानी कि बंगाल के नवाब का शासन ही खत्म कर दिया, अब कंपनी का शासन स्थापित कर दिया।
अब इसके बाद हम पानीपत का तीसरा युद्ध देखते हैं। हमने पानीपत के दो युद्ध देख लिए, अब हम पानीपत का तीसरा युद्ध देखते हैं जो कि 1761 में हुआ था। पानीपत का पहला युद्ध 1526 में हुआ था, दूसरा युद्ध 1556 में और तीसरा 1761 में हुआ था। तो पानीपत का तीसरा युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच में हुआ था। और मराठाओं की तरफ से कौन कौन थे? सदाशिवराव, विश्वासराव और शमशेर बहादुर। तो पानीपत के तीसरे युद्ध में क्या हुआ था? तो पानीपत का तृतीय युद्ध अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली एवं मराठों के बीच में लड़ा गया था। और इस युद्ध का जो मुख्य कारण था ये दिल्ली एवं पंजाब की राजनीति में मराठों का हस्तक्षेप था। तो इस युद्ध में मराठाओं की भीषण पराजय होती है और महाराष्ट्र का कोई भी परिवार ऐसा नहीं था जिसने अपने स्वजन की मृत्यु पर शोक न मनाया हो। तो यह युद्ध मराठाओं के लिए राष्ट्रीय विपत्ति के समान थी। इस युद्ध का नेतृत्व पेशवा बालाजी बाजीराव का चचेरा भाई सदाशिवराव भाऊ एवं पेशवा का पुत्र विश्वास राव कर रहे थे और मराठाओं की ओर से तोपखाने का नेतृत्व इब्राहिम गार्दी ने किया था। और इस युद्ध का आंखों देखा वर्णन काशीराज पंडित ने किया था और इसमें मराठाओं की हार होती है। और शोक में 6 महीने बाद जो पेशवा बालाजी बाजीराव थे इनकी भी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद हम पढ़ते हैं आंग्ल मैसूर युद्ध। तो 4 आंग्ल मैसूर युद्ध हुए थे, आंग्ल यानी कि अंग्रेजों के साथ। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध 1767 से लेकर 1769 ईस्वी तक चला था। और इसका कारण क्या था? तो इसका कारण अंग्रेजों एवं हैदर के बीच में कर्नाटक का सीमा विवाद था। इसका परिणाम क्या निकलता है? तो इसमें अंग्रेजों की हार होती है। तो इस युद्ध की समाप्ति की संधि के साथ होती है। तो मद्रास की संधि के साथ जो कि 1769 में हुई थी, इस संधि के साथ ये युद्ध समाप्त होता है और इसमें अंग्रेजों की हार होती है और हैदर अली की जीत होती है। इसके बाद दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 में शुरू हुआ था और 84 तक चला था। इसका कारण क्या था? तो अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर अधिकार करना इस युद्ध का कारण बना था और इस युद्ध का कोई परिणाम नहीं निकल पाया। यह समाप्त मंगलोर की संधि के साथ होता है जो कि 1784 में हुई थी। तो जो ये संधियां हैं ना, ये एग्जाम में पूछी जाती हैं कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई थी? तो मद्रास की संधि से हुई थी। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई? तो मंगलोर की संधि से हुई। और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये कब शुरू हुआ?
तो 1790 से शुरू हुआ और 92 तक चला। इसका कारण क्या था कि यह युद्ध की शुरुआत हुई? तो टीपू सुल्तान के द्वारा त्रावणकोर पर आक्रमण इसका कारण बना था और इसमें टीपू सुल्तान की हार होती है और इसकी समाप्ति श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा 1792 में होती है। तो ये इम्पोर्टेंट है, पूछा गया है कि तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति की संधि के साथ होती है, तो श्रीरंगपट्टनम संधि के द्वारा होती है। और चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध 1799 में होता है। इसका कारण क्या था? तो टीपू सुल्तान के द्वारा सहायक संधि स्वीकार ना किया जाना, जो अंग्रेजों की सहायक संधि थी ना, उसका स्वीकार ना किया जाना इसका कारण था। और इसकी समाप्ति कैसे होती है? तो टीपू के वध के साथ ही इसकी समाप्ति होती है। तो ये चारों आंग्ल मैसूर युद्ध हैं और इनकी संधियां आपको याद रखनी है, क्योंकि जो संधियां हुई हैं ना, यही एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद हम आंग्ल मराठा संघर्ष देखते हैं। तो तीन आंग्ल मराठा युद्ध हुए थे। पहला आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से लेकर 1782 तक चला था। दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से लेकर 1805 तक चला था और तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से लेकर 1818 ईस्वी तक चला था। तो मैं इसे आपको ब्रीफली बता देता हूँ। अगर आपको इसे डिटेल में पढ़ना है तो playlist में चले जाएं, वहाँ पर मैंने पूरा डिटेल में पढ़ा रखा है। पूरा मैंने मराठा साम्राज्य डिटेल में पढ़ा रखा है। तो यहाँ पर मैं खाली युद्ध आपको बता रहा हूँ, इसीलिए इसे मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ। तो पहला आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से लेकर 1782 में ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा के बीच में लड़ा गया था। इसका कारण क्या था? तो जो रघुनाथ राव था ये पेशवा बनना चाहता था, इसीलिए ये अंग्रेज़ों के साथ मिल जाता है और अंग्रेज़ों के साथ मिलकर मराठों पर आक्रमण कर देता है। लेकिन इस युद्ध का कोई निर्णय नहीं निकलता और बाद में अंग्रेज़ों ने राघोबा का यानी कि रघुनाथ राव का त्याग करते हुए सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए थे। तो ये पूछा जाता है कि पहला एंग्लो मराठा युद्ध किस संधि के साथ समाप्त हुआ था? तो सालबाई की संधि के साथ समाप्त हुआ था। इसके बाद है द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, जो कि 1803 में शुरू हुआ था और 1805 में समाप्त हुआ था। तो पेशवा बाजीराव द्वितीय ने 11 दिसंबर 1802 को बसीन की संधि पर अंग्रेजों के साथ हस्ताक्षर करके इस युद्ध को समाप्त किया था। तो ये पूछा गया है द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध की संधि के साथ समाप्त हुआ, तो बसीन की संधि के साथ समाप्त हुआ। इसके बाद है तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, जो कि 1817-18 में हुआ था। तो पेशवा बाजीराव द्वितीय को खड़की में अंग्रेजों के द्वारा हराया गया और इसके बाद पूना की संधि 1817 पर हस्ताक्षर करने के लिए इन्हें मजबूर किया गया। जिसके बाद क्या होता है कि जून 1818 में पेशवा बाजीराव द्वितीय ने आत्मसमर्पण कर दिया और तब अंग्रेजी कंपनी के द्वारा पेशवा के पद को ही समाप्त कर दिया गया। तो आंग्ल मराठा युद्ध के बाद आगे हम पढ़ते हैं आंग्ल सिख युद्ध। तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था 1845-46 में। तो इस क्रम में अंग्रेजों ने पहले ही भारत के दूसरे ज़्यादातर क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था, जिसके बाद वे सिख साम्राज्य, जिसे लाहौर साम्राज्य भी कहा जाता है, तो सिख साम्राज्य और अंग्रेज़ों के बीच में ये अंडरस्टैंडिंग थी कि जो सिख साम्राज्य था ना, सतलुज नदी इनके बीच में बाउंड्री थी कि सतलुज नदी को पार करके पूर्व की ओर सिख नहीं आएंगे और जो अंग्रेज हैं ये भी सतलुज नदी को पार करके पश्चिम की ओर नहीं बढ़ेंगे। तो सतलुज नदी इनके बीच में बाउंड्री थी। तो लाहौर साम्राज्य, क्योंकि सिख सतलुज नदी के पश्चिम में लाहौर क्षेत्र पर अपना शासन कर रहे थे और जो अंग्रेज थे ये इस क्षेत्र पर भी अधिकार करना चाहते थे, तो उस समय अंग्रेजी गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग थे और अंग्रेजी कंपनी ने 1845 ईस्वी में सतलुज नदी की सीमा रेखा पर बहुसंख्या में अंग्रेजी सिपाहियों को भेजना शुरू कर दिया। जिसके बाद क्या होता है, और इसी क्रम में कुछ सिख सिपाहियों के द्वारा भी सतलुज नदी को पार कर दिया गया, क्योंकि अंग्रेजों ने क्या किया, उन्होंने भी सतलुज नदी के पास अपने सैनिक भेजने शुरू कर दिए। एक तरह से सिखों को उकसाया तो सिख सिपाहियों ने भी सतलुज नदी को पार कर दिया और वे सतलुज नदी के पूर्वी भाग में आ गए थे। और मैंने आपको बताया कि इनके बीच में एक संधि हुई थी, अमृतसर की संधि, जिसके हिसाब से सतलुज नदी का पश्चिमी क्षेत्र सिखों का और जो पूर्वी क्षेत्र होगा वो अंग्रेजों का था। लेकिन यहाँ पर यह संधि टूट गई। तो इसके अंतर्गत पहला आंग्ल सिख युद्ध होता है, जिसमें 4 लड़ाइयाँ लड़ी गईं। कौन कौन सी? मुदकी का युद्ध, फिरोजपुर का युद्ध, अलीवाल का युद्ध और सुबराव का युद्ध। तो मुदकी और फिरोजपुर का युद्ध 1845 में होता है, अलीवाल और सुबराव का युद्ध 1846 में होता है। और इन चारों युद्धों में सिख सेना पराजित हुई, जिसके कारण इन्हें लाहौर की संधि करनी पड़ती है। तो 9 मार्च 1846 को लाहौर की संधि सिखों और अंग्रेजों के बीच में होती है। तो यह संधि अंग्रेजों एवं दिलीप सिंह के बीच में हुई और इसकी शर्तें क्या थी? तो पहली शर्त थी कि दिलीप सिंह को रानी जिंदल की संरक्षता में राजा स्वीकार किया जाएगा।
दूसरी शर्त क्या थी कि सतलुज के पूर्व के प्रदेश व जलंधर के दोआब क्षेत्र पर भी अंग्रेजों का आधिपत्य होगा, अंग्रेजों का अधिकार होगा। अधिकार क्यों होगा? क्योंकि अंग्रेजों ने सिख सेना को पराजित किया था, इसीलिए जो शर्तें होंगी वो अंग्रेजों के अनुकूल होंगी। तो सतलुज के पूर्व के प्रदेश व जलंधर के दोआब क्षेत्रों पर भी अंग्रेजों का आधिपत्य होगा। और लाहौर दरबार पर 1.5 करोड़ का जुर्माना भी लगाया गया, जिसमें 50 लाख रुपए नकद एवं 1 करोड़ के बदले कश्मीर गुलाब सिंह के हाथों बेच दिया गया। तो 1 करोड़ के बदले कश्मीर को बेच दिया गया और सिख सैनिकों की संख्या भी कम एवं निश्चित कर दी गई। और लाहौर में एक अंग्रेज रेजिडेंट की भी नियुक्ति की गई और अंग्रेजों के परामर्श के बिना किसी भी विदेशी को सेना में नहीं रखा जाएगा। तो इस प्रकार की कुछ शर्तें रखी गई। जिसके बाद क्या हुआ कि 1846 में सिखों ने दोबारा से विद्रोह कर दिया और अंग्रेजी सेना ने दोबारा से इस विद्रोह को दबा दिया। और फिर से इनके बीच में भैरववाल की संधि होती है, जो कि 16 दिसंबर 1846 में होती है। तो इसकी शर्तें क्या थी? तो पहली शर्त थी कि रानी जिंदल की संरक्षता समाप्त कर दी गई और उन्हें 1.5 लाख रुपए वार्षिक पेंशन देने का प्रावधान किया गया। दूसरी शर्त थी कि अंग्रेज रेजिडेंट की अध्यक्षता में 8 सिख सरदारों की एक परिषद बनाई जाएगी, जो कि पूरे शासन का देखभाल करेंगी। और तीसरी शर्त थी कि लाहौर में एक अंग्रेजी सेना रखी जाएगी, जिसका खर्च कौन देंगे? तो दिलीप सिंह देंगे। इसके बाद आगे देखते हैं दूसरा आंग्ल सिख युद्ध, जो कि 1848 में होता है। तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के बाद जो दो बहुत ही अपमानजनक संधियां हुई थी, इसके बाद जो सिख थे ये काफ़ी नाखुश थे। और इसी क्रम में 1848 के समय अंग्रेजों के नियंत्रण में मुल्तान क्षेत्र के गवर्नर दीवान मूलराज थे। तो ब्रिटिश प्रतिनिधि हेनरी लॉरेंस ने दीवान मूलराज से ज़्यादा और बढ़े हुए राजस्व को मांगा, परंतु जो दीवान मूलराज थे ना, इन्होंने बढ़े हुए राजस्व को देने से इनकार कर दिया और ब्रिटिश प्रतिनिधि हेनरी लॉरेंस के विरुद्ध लड़ने की तैयारी कर ली थी। और ब्रिटिश प्रतिनिधि हेनरी लॉरेंस और अंग्रेजों ने मुल्तान के दीवान मूलराज को हटाकर नए सिख गवर्नर को नियुक्त करने का फैसला लिया, क्योंकि जो दीवान मूलराज थे वो उनकी बातें मान नहीं रहे थे। तो मूलराज को इसीलिए नियुक्त किया गया था कि वो टैक्स वसूल कर अंग्रेजों को दे, परंतु इसने टैक्स देने से इनकार कर दिया। जिसके बाद क्या हुआ कि अंग्रेजों ने नए सिख गवर्नर को नियुक्त करने का फैसला लिया, पर मुल्तान की प्रजा ने अंग्रेजों के इस फैसले को नहीं माना और वहाँ की प्रजा दीवान मूलराज के साथ खड़ी हो गई और उसका सहयोग करने लग गई। और इसी क्रम में अंग्रेजों ने मुल्तान में एक नए सिख गवर्नर को दो ब्रिटिश अफसरों के साथ भेजा, जिनका नाम था लेफ्टिनेंट पैट्रिक वेंस एगेन्यू और लेफ्टिनेंट एंडरसन। तो दो ब्रिटिश अफसरों के साथ अंग्रेजों ने मुल्तान में एक नए सिख गवर्नर को भेजा, परंतु मुल्तान की प्रजा ने इन दोनों ब्रिटिश अफसरों को जान से मार दिया और इसके साथ साथ कुछ सिख सिपाही भी दीवान मूलराज के साथ जुड़ जाते हैं और अंग्रेजों के विरुद्ध फिर से एक विद्रोह छिड़ जाता है। तो दूसरा आंग्ल सिख युद्ध 1848-49 में होता है और इसके अंतर्गत तीन लड़ाइयाँ लड़ी गईं। तो पहला युद्ध होता है रामनगर का युद्ध, जो कि 1848 में होता है और इसमें अंग्रेज विजयी होते हैं। दूसरा युद्ध होता है चिलियांवाला का युद्ध, जो कि 1849 में होता है, इसमें सिख विजयी होते हैं। तो ये इम्पोर्टेंट है, चिलियांवाला के युद्ध में सिख विजयी होते हैं। तीसरा युद्ध होता है गुजरात नगर का युद्ध, ये 1849 में होता है और इसमें भी अंग्रेज विजयी होते हैं। तो इसके बाद क्या होता है कि जो सिख सेना होती है वो आत्मसमर्पण कर देती है और इस समय अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो ह्यूगोव, ये अंग्रेजों का सेनापति था। तो 1849 ईस्वी में सिख राज्य को भी अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया और दिलीप सिंह को पेंशन देकर रानी जिंदल के साथ इंग्लैंड में पढ़ाई करने के लिए भेज दिया गया। तो इस प्रकार सिख राज्य को भी अंग्रेजों के द्वारा मिला लिया जाता है। तो आखिर में हम जो भारत की रिसेंट में वॉर हुई हैं वो देख लेते हैं। जैसे कि भारत चीन युद्ध जो कि 1962 में हुई थी। तो चीन के द्वारा 20 अक्टूबर 1962 को अप्रत्याशित रूप से भारत पर हमला किया गया था, जिसे 1962 के भारत चीन युद्ध के नाम से भी जाना जाता था। और चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने लद्दाख में और मैकमोहन रेखा के पार भारत पर आक्रमण किया और चीन के द्वारा युद्ध विराम की घोषणा के बाद 21 नवंबर 1962 को ये युद्ध समाप्त हुआ था। और चीन ने अक्साई चीन में लगभग 14,700 वर्ग मील क्षेत्र पर अवैध नियंत्रण बरकरार रखा है, जो कि लद्दाख का एरिया है और यह क्षेत्र दोनों देशों के बीच में विवाद का विषय बना रहा है। तो इस युद्ध के बाद चीन ने हमारे क्षेत्र पर लद्दाख के कुछ एरिया में अवैध रूप से कब्जा कर लिया। तो भारत चीन युद्ध के बाद पाकिस्तान भी भारत पर आक्रमण कर देता है, क्योंकि इसको लगता है कि इस समय भारत के हालात सही नहीं हैं, क्योंकि अभी अभी भारत ने एक युद्ध लड़ा है। तो इसीलिए पाकिस्तान ने भी 1965 में भारत पर आक्रमण कर दिया।
तो 1965 का भारत पाक युद्ध अप्रैल 1965 और सितंबर 1965 के बीच में हुआ था और यह वास्तविक युद्ध था। ये 17 दिन का था और इसमें भारत को जीत मिली थी, यानी कि भारत की जीत हुई थी। जिसके बाद क्या होता है कि ताशकंद का समझौता होता है, इम्पोर्टेंट है। तो ताशकंद समझौता भारत पाकिस्तान युद्ध को समाप्त करने के लिए 1965 में भारत और पाकिस्तान के द्वारा हस्ताक्षरित एक शांति संधि थी। तो 10 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री और पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति मोहम्मद अयूब खान ने ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। जो ताशकंद है ये उज्बेकिस्तान की राजधानी है। तो सोवियत संघ, जो कि वर्तमान में रूस है, उस समय ये सोवियत संघ का पार्ट था। तो सोवियत संघ के प्रधानमंत्री अलेक्सी कोशियन ने इस समझौते की मध्यस्थता की थी। तो पार्टियों ने सहमति व्यक्त की तथा सभी सशस्त्र बलों ने 5 अगस्त 1965 से पहले की स्थिति में वापस ले लिया जाएगा। इस संधि में क्या कहा गया कि जो पहले की स्थिति थी ना, उसी में जो सेनाएं थी वो वापस लौट जाएंगी, जबकि इसमें नुकसान भारत को ही हुआ, क्योंकि जो भारतीय सेना थी ये पाकिस्तान की सीमा के बहुत अंदर तक पहुंच चुकी थी, लेकिन फिर से इसे वापस लौटना पड़ता है। तो ताशकंद घोषणा के बाद उसी दिन ताशकंद में ही लाल बहादुर शास्त्री की भी मृत्यु हो गई, जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री थे ना। इस घोषणा के बाद उसी दिन इनकी भी अचानक से मृत्यु हो जाती है। तो इसके बाद पाकिस्तान फिर से 1971 में युद्ध करता है। तो 1971 में भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ युद्ध जीता, जिसके परिणाम स्वरूप बांग्लादेश का जन्म हुआ था। तो पाकिस्तान से बांग्लादेश आज़ाद कब हुआ था? तो 1971 में हुआ था। इसके बाद है कारगिल युद्ध, जो कि 1999 में भारत पाकिस्तान के बीच में हुआ। तो कारगिल युद्ध 3 मई 1999 को शुरू हुआ था और 26 जुलाई 1999 तक चला था और आधिकारिक तौर पर युद्ध का नाम ऑपरेशन विजय था। तो 26 जुलाई 1999 को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन भारत की जीत हुई थी, तो इस दिन को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। और मुख्य युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच एक सशस्त्र संघर्ष था, जो भारत और पाकिस्तान की LOC के साथ कश्मीर के कारगिल जिले में हुआ था। तो भारतीय वायुसेना ने नियंत्रण रेखा के साथ भारतीय सेना के द्वारा कारगिल सेक्टर में भारतीय पदों को खाली करने के साथ एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और युद्ध के दौरान भारतीय सेना के थल सैनिकों का उद्देश्य पाकिस्तान सेना के नियमित और अनियमित सैनिकों को बाहर निकालना था। तो कारगिल युद्ध के दौरान भारतीय वायुसेना द्वारा किए गए ऑपरेशन को ऑपरेशन वाइट या सफ़ेद सागर का नाम दिया गया था, क्योंकि जो ये ऑपरेशन हुआ था ये बर्फीली पहाड़ियों में हुआ था, तो इसका नाम था ऑपरेशन वाइट। तो अंततः 26 जुलाई 1999 को युद्ध समाप्त हो गया और भारतीय वायुसेना की मदद से भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना को हरा दिया। तो यहाँ पर हमारा थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है। अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला प्रश्न है कि ऋग्वेद में वर्णित 10 राजाओं का युद्ध डैश नदी के तट पर लड़ा गया था। तो 10 राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? तो ये परुष्णी यानी कि रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। तो अगला प्रश्न है कि डैश की लड़ाई 326 ईसा पूर्व में सिकंदर के द्वारा लड़ी गई थी, जो कि राजा पोरस के खिलाफ थी। तो राजा पोरस के खिलाफ सिकंदर के द्वारा कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी? तो हाइडेस्पीज का युद्ध, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि कलिंग के साथ अशोक के युद्ध का विवरण किस शिलालेख में दिया गया था? तो कलिंग के युद्ध का वर्णन किस शिलालेख में दिया गया है? तो 13वें शिलालेख में दिया गया है। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि 712 ईस्वी में भारत पर हुए अरब आक्रमण का नेतृत्व किसने किया था? तो भारत पर हुए अरब आक्रमण का नेतृत्व मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि तराइन का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? तो तराइन का प्रथम युद्ध 1191 में लड़ा गया था और यह पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में लड़ा गया था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि तराइन के युद्ध में 1192 में पृथ्वीराज चौहान डैश के हाथों पराजित हुए थे। तो जो तराइन का द्वितीय युद्ध था, दूसरा युद्ध था, इसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी। किसके हाथों से हार हुई थी? तो मोहम्मद गोरी के हाथों से हार हुई थी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि चौसा का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो बताइए चौसा का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो ये हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में लड़ा गया था, जिसमें शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में लड़ी गई थी। पहली लड़ाई 1526 में, दूसरी 1556 में और तीसरी लड़ाई 1761 में लड़ी गई थी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? 1526। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि प्लासी का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो जो प्लासी का युद्ध था ये बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच में हुआ था। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option B.
अगला प्रश्न है कि बक्सर का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? तो प्लासी का युद्ध 1757 में हुआ था और बक्सर का युद्ध 1764 में हुआ था। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option D. अगला प्रश्न है कि पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच में हुआ था? तो पानीपत का तीसरा युद्ध 1761 में हुआ था और किसके बीच में हुआ था? तो अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। तो इसका सही जवाब क्या है? Option D. अगला प्रश्न है कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो प्रथम एंग्लो मैसूर युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में पहला आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया था। तो इसका सही जवाब क्या है? Option A. तो अगला प्रश्न है कि भारत चीन युद्ध हुआ था, तो भारत चीन युद्ध कब हुआ था? तो 1962 में हुआ था। तो इसका सही जवाब क्या है? Option A. तो आज का आखिरी प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस नेता ने ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? तो किसने हस्ताक्षर किए थे? तो लाल बहादुर शास्त्री और अयूब खान ने। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। तो आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।